आज ना एक बड़ा प्रॉब्लम क्या हो गया है कि हमारा जो खान पान है वो तो गड़बड़ हुआ ही हुआ है, लेकिन हमारा जो व्यापार है वो भी ख़राब हो गया।
हम्म। जी।
व्यापार इन द साइंस की दूध में, दही में, दालों में, सब्जियों में, आटे में, रसोई में व्यापार घुस गया है।
अच्छा।
हर चीज़ में व्यापार पहले नहीं होता था। पहले लोग व्यापार करते थे, कपड़े में करते थे और कॉस्मेटिक में करते थे और ज़मीनों जायदादों में करते थे और ये स्पेयर पार्ट, बहुत सारी चीज़ों में व्यापार था।
हम्म हम्म। जी। सही बात। हम्म हम्म
लेकिन अब ये व्यापार दवाइयों में, मेडिकल सिस्टम में भी हर जगह पे व्यापार घुस गया।
ट्रू। हम्म।
व्यापार का मतलब है प्रॉफिट। प्रॉफिट कहाँ से हो, चाहे वो कहते हैं किसी की जान लेके क्यों ना हो, प्रॉफिट हो। तो अब दूध में इतना ज़्यादा प्रॉब्लम हो गया कि इंसान दूध पीते हुए डरता है।
सही बात है।
अब जहर खाते नहीं डरता बंदा, वो कहता है खाओ मरो, लेकिन दूध पीते हुए डरता है।
हम्म।
अब इंसान सब्जी खाते हुए डरता है, केला, सेब, अमरूद, अखरोट खाते हुए डरता है। क्यों डर रहा है?
जी।
क्योंकि उसको ये पता चल गया कि बादाम को एक ऐसी मशीन के बीच में से निकालते हैं कि बादाम तो वैसे ही रहता है, तेल निकल जाता है उसका, बचा क्या?
हम्म हम्म। सही बात है, मिलावट ज़्यादा। हम्म।
तो ऐसे ही अखरोट है। अब अखरोट में इतनी वैरायटी है, कोई सोच भी नहीं सकता।
सही बात है।
अभी मैं एक बात बताता हूँ आपको, अखरोट को लेके याद आ गई, बाकी आपका टॉपिक वैसे ही चलेगा, ये मैं बीच में बता दूं कि अखरोट को अगर आप जला दो, जला के उसको कोयला कर दो, अखरोट को जला दो, जला के कोयला कर दो, आ, उसको बंद का बंद जला दो, ऐसे ही तोड़ो फोड़ो मत।
हम्म। जी। हम्म हम्म। कोयला।
जब वो जल जाए, कोयला हो जाए, उसके बाद उसको ठंडा होने तक रखो। ठंडा होने पर उसको अच्छे से उखली में डाल के कूट लो, पीस लो, पाउडर बना लो।
जी।
उसका इतना महीन पाउडर बना लो कि कपड़े में छन जाए। जब वो कपड़े में छन जाए तो वो छना हुआ जो पाउडर है, उस पाउडर को आप लेकर के उसके अंदर नारियल का तेल मिला दो, थोड़ा सा चम्मच वो, एक चम्मच वो मिक्स करो, दो चम्मच तेल, एक चम्मच पाउडर मिक्स करो।
जी। हम्म।
वो पाउडर जो है उन लोगों के लिए बहुत गुणकारी है जिन लोगों की स्किन के ऊपर सफेद दाग हो जाते हैं,
जी। अच्छा।
फुलवैरी के दाग हो जाते हैं।
हम्म हम्म।
अगर साथ में इसके अंदर रतन जोत का मिला दिया जाए थोड़ा सा असर, जैसे रतन जोत एक जड़ी बूटी है, लकड़ी समान होती है, सक के समान होती है, ये एक बुरादा सा होता है, उसको अगर आप लेकर के साथ ही उसको पानी में डिप कर दें रात को, एक चम्मच पानी में आधा चम्मच वो डाल के डिप कर दें, उसको भी साथ में मिला के लगाएं, तो ये आपके वाइट स्पॉट जो आ जाते हैं, उनको धीरे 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 कलर चेंज करने में मदद।
जी। हम्म। जी। अच्छा। सर लेकिन ये जो व्हाइट स्पॉट्स होते हैं वो तो जनरली लोग इसको परमानेंट भी मान लेते हैं कि जनरली जाएगा ही नहीं।
नहीं नहीं नहीं, बात इसकी फिर करेंगे, ये तो बीच में याद आ गया था, मैंने इसलिए बताया कि ये उसका इलाज है, बहुत बढ़िया, ये घर पे करना चाहिए।
हम्म। अच्छा। अच्छा। ठीक है।
जो इसके ट्रीटमेंट हम करते हैं वो तो बात की, इससे फायदा होता है।
ओके।
और दूसरी बात आपकी जो चल रही थी कि अब हमारे रसोई घर का क्या हाल है, तो बात आपकी वही रहेगी, उसी पे बात करेंगे कि खाने में हमें चाहिए कि वो खाना जो है पौष्टिक कैसे रखा जाए।
रसोई घर। हम्म। सही बात।
बात आई थी अखरोट की, अखरोट की बात मैंने उसका दूसरा भी काम बता दिया कि वो क्या काम करता है।
जी।
इसी तरह हर चीज़ में मिलावट हो गई। अब मिलावट जब हो गई तो पहले तो लोगों के जो हाइट है वो कम हो गए, पहले लंबे लंबे लोग होते थे, अब हाइट कम हो गई।
हाँ। जी।
अब धीरे धीरे लोगों की हेल्थ कम हो गई, अब चेस्ट कम हो गई। अब देखो चेस्ट के कारण कितने लोग फौज में भर्ती होने से रह जाते हैं, पुलिस में भर्ती होने से रह जाते हैं, है ना।
सही बात है सर।
तो ये छोटी छोटी समस्याएं जो हैं इन्होंने घर कर लिया। अब हम जैसे लोग आते हैं, अब हम लगभग चार दशक से काम कर रहे हैं आयुर्वेदिक सिस्टम में, तो काम करते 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 ये देखा कि लोग उतने बीमार नहीं हैं जितना उनको स्ट्रेस है, जितना उनको वहम है कि हम बीमार हैं। बीमार बीमार नहीं है, लेकिन जो बीमार हैं उनका इलाज होता है, जो वहम में है, जिनको स्ट्रेस है, उनका क्या इलाज करे इंसान।
हम्म। जी।
उनको तो बातें ही बता सकते हैं कि भाई ऐसे कर ले वैसे कर ले ठीक हो जाएगा, लेकिन फिर भी वो वहीं पे रुका होता है कि मेरे को सर लगता है मेरे को ये बीमारी है। अपने आप से ही डॉक्टर बताता नहीं, खुद कहता रहता है कि कहीं डॉक्टर साहब ये देखिएगा, गोयल साहब यहाँ गोली सी बनती रहती है, कहीं कैंसर तो नहीं है।
जी।
अपने आप ही यहाँ गैस सी बनती है, पेन सा होता है, कहीं कोई हार्ट की प्रॉब्लम तो नहीं होगी। अरे जब गैस्ट्रिक प्रॉब्लम है तो चूर्ण खा लेना त्रिफला का। गट हेल्थ को ठीक करने के लिए सबसे बढ़िया चीज है त्रिफला।
जी। हम्म।
अब त्रिफला में मैं बताऊं आपको छोटी सी बात। अब ये बनाया त्रिफला अमृत।
हाँ जी।
त्रिफला नॉर्मल मार्केट में मिलता है, त्रिफला अमृत को बनाया वैद्यवान कंपनी ने।
हम्म।
अब जब से वैद्यवान कंपनी ने त्रिफला अमृत बनाया तो त्रिफला के अंदर एक बूम आया, लोगों को समझ आई कि ये क्या चीज़ है, क्योंकि हमने इसके ऊपर पुरजोर बोला है कि ये क्या चीज़।
हम्म।
अब त्रिफला में one percent, two percent and four percent, one percent इसमें हरड़, बहेड़ा और आंवला, वन टू एंड फोर की रेशो का।
जी।
अब ये जब हम देते हैं लोगों को तो लोग इसका जब चम्मच खाते हैं और दूसरा त्रिफला खाते हैं, डिफरेंस पता चलता है।
अच्छा।
तो जितने हमारा गूगल पे जाइए, आप वेबसाइट पे चले जाइए, W W W dot Vaidwan dot com पे जब आप जाएंगे वहाँ पे त्रिफला सबसे पहले आता है, हमारी पंचम हल्दी सबसे पहले आती है।
जी।
अब त्रिफला की बात बता दूं आपको कि इसको खाना कैसे है।
जी।
इसका एक चम्मच शाम को पाँच बजे पुरुषों के लिए।
जी।
अब महिलाओं के लिए कैसे है कि रात को पानी में डिप कर देना एक चम्मच एक गिलास में, सुबह उठ के खाली पेट पीना है इसको, तो आप जिंदगी में चेंज देखेंगे कितनी आ रही है, आपकी लाइफ में चेंज कितनी आ रही है।
जी। हम्म।
बाल झड़ रहे थे वो रुक गए, नज़र कमज़ोर हो रही थी वो ठीक होने लगी, स्किन खराब हो रही थी वो ठीक होने लगी, बीमारियां बढ़ रही थी वो ठीक होने लगी, पैरों में आग निकलती थी।
जी।
अब डायबिटीज के पेशेंट हैं, शुगर के, तो उनके पैरों में जलन होती है। जो ज़्यादा दवाइयाँ खा खा के रहते हैं उनके पैरों में आग निकलती है, उनके लिए ये रामबाण एकदम से काम करता है।
हम्म।
तो ये त्रिफला पाउडर जो है, इसको हमने जो आपको बताया, ये आप अगर डेली लेते हो तो आपकी गट हेल्थ को ये ठीक करने में मदद करता है। और दूसरी चीज़, आप जाइएगा गूगल पे, सीधा गूगल पे जाइएगा, क्रोम पे जाइएगा, कहीं भी सिस्टम में चले जाइएगा, जाके आप लिखिएगा पंचम हल्दी।
हम्म। जी। हम्म।
ये हल्दी जो Subhash Goyal आपके सामने लेकर के बैठे हैं, सिर्फ यही हल्दी आप वहां पे देखोगे, सबसे पहले नंबर पे आती है।
हाँ जी। अच्छा। जी।
क्यों? क्योंकि लोगों ने इसको इतना लाइक किया, इतना क्लिक किया, इतना इसके बारे में रीड किया कि ये नंबर वन पे आ गई।
हम्म। आ गई।
आई क्यों? क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी ऐसी चीजें थी मैडम।
हम्म।
नंबर एक, इसके अंदर काली हल्दी डाली गई, फिर इसके अंदर पीली हल्दी डाली गई, फिर इसके अंदर अंबा हल्दी डाली गई, फिर इसके अंदर दारू हल्दी डाली गई, फिर इसके अंदर जंगली हल्दी डाली गई।
जी। जी।
पांच हल्दियों का ये मिश्रण बना पंचम हल्दी। अब ये पंचम हल्दी जब काम करती है तो ये heart, liver, brain, pancreatic secretion and urinal secretion, जो आपका बाथरूम एरिया है वहाँ पे किसी तरह की गर्मी है, दर्द होता है, पेन होते हैं, जैसे लड़कियों को पीरियड के समय पेन होती है, बॉयज़ को, जेंट्स को पेन होती है, तो ऐसी जो प्रॉब्लम है उसके लिए डिसेंट चीज़ है।
जी। हाँ जी।
और लोगों ने इसको अपनाया और हमें इसके लिए बहुत सारे लोगों का थैंक यू आता है।
जी।
और सबसे ज़्यादा थैंक यू जो लोग करते हैं वो हमें करते हैं, हमारा एक प्रोडक्ट आता है वो X plus gold.
जी। Okay.
X plus gold जो है ना, उसने लोगों की मतलब कि जीवन में जो आई हुई थी ना वो सुस्ती, बेकारी, उसको पुनर्जीव कर दिया।
जी। हम्म।
अभी मैं आपको बताऊं, एक हमारे पास कपल आए थोड़े दिन पहले मैडम, वो डायबिटीज़ के पेशेंट थे।
जी। जी। अच्छा।
अब जो उसकी वाइफ थी वो डायबिटीज़ के पेशेंट थे और जो सरदार जी थे उनके घुटनों में पेन था।
हम्म। पेन।
तो वो कहने लगे, नहीं सॉरी, वो उसकी वाइफ को घुटनों में पेन था।
अच्छा।
मुझे याद है कि उसकी वाइफ को घुटनों में पेन था और जो सरदार जी थे हमारे हमारे भाई जैसे हैं वो, उनको डायबिटीज़ का प्रॉब्लम था। अब घर में वो दोनों ही, बच्चे बाहर गए, कोई कनाडा कोई अमेरिका, बच्चे बाहर थे, वो दोनों ही रहते हैं और दोनों बेचारे बीमार हो गए। अब उनकी ज़िंदगी के अंदर एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो था वो था कि वो आपस में जैसे रोमांस नहीं होता लाइफ में, भूल ही गए, क्योंकि अब अकेले भी हैं घर में और सब चीज़ें थी।
हम्म।
वो क्या है कि उसको जोड़ों में दर्द हो रहा है, वो डायबिटीज़ के कारण बिल्कुल ही उसकी नपुंसकता आ गई।
जी।
तो उनको फिर जब दिया गया, जो शुगर के पेशेंट को हम देते हैं डायबिटीज़ कंट्रोल पाउडर, शुगर को कंट्रोल करने का क्या है ये डायबिटीज़ कंट्रोल पाउडर। मैडम इसके अंदर कमाल की चीज़ है।
जी।
और सबसे पहले मैं बता दूं, इसके अंदर है अम्बा हल्दी, फिर इसके अंदर है काली हल्दी, इसके अंदर है दारू हल्दी, इसके अंदर तीन हल्दियों का मिश्रण है।
अच्छा। हम्म।
चौथा फिर इसके अंदर डाला गया है व्हीट ग्रास पाउडर।
अच्छा।
फिर इसके अंदर डाला गया है जामुन की गिरी का पाउडर, जामुन सीड।
हम्म हम्म।
फिर इसके अंदर डाला गया है बेलपत्री, बेलपत्र जो होते हैं उसका पाउडर।
अच्छा।
फिर इसके अंदर डाला गया है अपना क्या नाम लेते हैं, करेला का पाउडर और नीम नीम की पत्तियों का पाउडर और गुड़मार बूटी का पाउडर। फिर इसके साथ डाला गया कॉटन सीड, जो बड़ेमे की गिरी होती है उसका पाउडर।
अच्छा।
कॉटन सीड समझते होंगे, बिनोला जो है उसको हमारे पंजाब में तो बड़ेमे कहते हैं, आपके पता नहीं जो भी कहते होंगे, लेकिन कॉटन सीड समझते हैं सारे कि रुई का बीज जो होता है, तो वो इसमें डाला, जो कि पेंक्रियाज के बीटा सेल को ताकत दे के शुगर के लेवल को डाउन करता है और बहुत जल्दी डाउन करता है।
हम्म। हम्म हम्म। कम कर देता है।
इसके साथ और दो चीज़ें हम देते हैं। और जो जो लेडीज़ हैं उनको जैसे घुटनों में दर्द हो रहा है, डॉक्टर ने ऑपरेशन के लिए बोल दिया, तो हाँ ऑपरेशन के लिए बोल दिया।
हम्म। जी। मैक्सिमम बोल ही देते हैं ऑपरेशन के लिए।
अब क्या होता है कि वो डर जाता है पेशेंट कि यार ऑपरेशन होगा, हमने तो करवाना नहीं।
हम्म।
आ, आम लोगों की है इच्छा कि बिना ऑपरेशन के ट्रीटमेंट हो जाए। तो उसमें क्या है कि उसमें हम देते हैं काला गोंद। अब ये उठाना जी मैडम शीशी, हाँ नंबर वन, और ये नंबर टू वाला भी देना मुझे जरा, थैंक यू. ये काला गोंद कैप्सूल है। अब ये काले रंग का कैप्सूल है, एक एक कैप्सूल के ऊपर वैद्यवान प्रिंट है। मैं आपको बताऊं, काला गोंद मार्केट में बहुत मिलता है, पंसारी के पास बहुत मिलता है, खुला मिलता है, वो वो खुला दे देते हैं, मतलब पाउडर टाइप सा। तो ऐसे में हमें नहीं पता उसमें क्या है, ना आपको पता है, जब उसके ऊपर लिखा ही नहीं है कि काला गोंद है। अब ये है काला गोंद, इसके ऊपर डाला गया काला गोंद और जटामंसी का मिश्रण।
अच्छा।
और ये कैप्सूल ना मैडम, घुटनों में जो ग्रीस खत्म हो जाता है, जिसको कहते हैं कि लुब्रिकेशन खत्म हो गया, उनके लिए बहुत फायदेमंद है।
हम्म हम्म। ओके।
उनको हम एक कैप्सूल रात को बोलते हैं, ये पंचम हल्दी वाले दूध के साथ एक कैप्सूल सोने से पहले।
हम्म हम्म।
तो उसके बाद ये कैप्सूल खा लिया और फिर हम कहते हैं कि एक हमारा ये तेल है, ये ये ऐसे स्प्रे करके निकलता है। ये बढ़िया वाला, पहले हमारा दूसरा आपने देखा होगा एक वाइट कलर की बॉटल में होता था, वो सिंपल था।
हाँ हाँ पिछली बार
ये एक्स्ट्रा वर्जन बनाया क्योंकि ये इंस्टेंट पेन को रिलीफ कर देता है।
हम्म।
मतलब दो तीन घंटे इसके बाद पेन नहीं होता जब ये लग जाता है। ये जितने भी एथलीट हैं, प्लेयर हैं या जिम वाले लोग हैं, उनको हम देते हैं जब मसल पुल होता है। तो ये जैसे घुटनों में दर्द है, गैप है, उसमें बहुत काम करता है ये ये प्रोडक्ट जो हमारा।
अच्छा।
और इसके अंदर सिक्सटी एम एल ऑयल है, एक मंथ चलता है। फिर एक चीज़ और बताता हूँ, इसको मलना होता है दिन में, जैसे पूरी बैक से लेके नीचे पैर तक इसकी मालिश करें, धीरे धीरे करें और देखेंगे कि आपका दर्द धीरे धीरे खत्म हो रहा है और आपको अच्छी नींद आ रही है। सो जाइएगा, सोना बहुत जरूरी होता है। और साथ ही ये इसके दिया जाता है जेल, इसका नाम है काला गोंद जेल। ये काले गोंद से ही बने हैं, ये काला गोंद तेल है, ये काले गोंद का ही जेल है, मतलब ये प्योरिटी है इसकी।
जी।
अब जब ये जेल लगता है ना जी, ऐसे हम बोलते हैं लोगों को कि मक्के के दाने जितना लेना है, इसके ऐसे छोटी छोटी बिंदियां सी लगा के उसको धीरे धीरे मल देना अपने घुटने के ऊपर, धीरे धीरे ऐसे मल देना।
जी। जी।
तो उसके बाद आप देखेंगे कि घुटने में से थोड़ा थोड़ा रिलीफ मिल रहा है।
जी।
ये लड़ेगा भी थोड़ा सा, अगर ज़्यादा लड़े तो उस पर नारियल का तेल मल दीजिएगा, जलन खत्म हो जाती है और ये अपना काम कर जाता है।
जी।
तो ये जेल मलने के बाद आप रात को सो जाइए, हल्दी वाले दूध के साथ कैप्सूल खा लिया, जेल घुटने पे मल लिया और रात को सो गए।
जी। हम्म।
सुबह जब आप उठते हो, बेड से नीचे जब पैर रखते हो,
जी।
पिछले जितने सालों की आपकी तकलीफ थी उससे आपको लगता है कि कितना आराम मिल रहा है।
हम्म। जी।
और उसी समय आपके मुंह से निकलता है कि वाहिगुरु जय महाशक्ति
जी।
और Subhash Goyal thank you.
Thank you so much Subhash Goyal ji.
ये जब निकलता है, बड़ी बात है।
हम्म।
तो किसी का थैंक यू लेना एक बड़ी बात होती है।
सही बात है।
पैसा कोई भी ले लेगा, बातें करके किसी से कोई भी पैसा ले लेगा, लेकिन किसी का अंदर से थैंक यू ले लेना ये बड़ी बात है।
बहुत सही बात। जी।
VK News राष्ट्र के नाम।